एलिमेंट। तो अभी मैं बार बार ये वर्ड यूज़ कर रही हूँ एलिमेंट एलिमेंट। तो अब ये एलिमेंट क्या होता है? हमने एटम तो रीड कर लिया कि कोई भी हमारे पास मैटर होगा, मैटर में स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स होंगे, स्मॉल पार्टिकल्स को हम एटम बोलेंगे। ये तो हमने फाइंड आउट कर लिया कि जो एटम है वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट नहीं करेगा, उसको कोई ना कोई कॉम्बिनेशन में चाहिए। कोई सेम टाइप ऑफ एटम भी हो सकता है, कोई डिफरेंट टाइप ऑफ एटम भी हो सकता है, इन दोनों को कंबाइन करके हम Molecule बना लेंगे। वो तो हमने रीड कर लिया, फाइन। अभी हमने रीड करना है कि जो हम ये वर्ड बोल रहे हैं एलिमेंट एलिमेंट, ये एलिमेंट क्या होता है? तो एलिमेंट क्या होता है? एलिमेंट एक सिंपलेस्ट फॉर्म होता है प्योर सब्सटेंस का। अगर मैं कोई भी प्योर सब्सटेंस लूँ, प्योर सब्सटेंस का सिंपलेस्ट से सिंपलेस्ट फॉर्म भी अगर मैं देखूँ तो उसे हम बोलते हैं कि वो एलिमेंट है, और जिसको मैं फर्दर डिवाइड किसी भी और सब्सटेंसेस में या किसी भी और आइडेंटिकल थिंग में डिवाइड नहीं कर सकती। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मेरे पास यहाँ पे ऑक्सीजन एटम है, ओ टू होता है वैसे इसका सिंबल ओ टू, ठीक है। अगर मेरे पास यहाँ पे ऑक्सीजन एटम है तो ऑक्सीजन ऑब्वियस है कि ऑक्सीजन और ऑक्सीजन से मिलकर, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन का एटम मिलकर ही एक ऑक्सीजन वाला Molecule बना होगा या ऑक्सीजन का एलिमेंट बना होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि अगर आप कोई भी एलिमेंट देख लो, एलिमेंट मतलब क्या होता है? एलिमेंट मतलब hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, जो हमारे सभी, मैंने बोला ना कि one to twenty elements name learn कर लो, तो ये एलिमेंट्स को, ये होते हैं हमारे पास एलिमेंट हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम वाले। और जो ये एलिमेंट्स होते हैं ये सिंपलेस्ट फॉर्म होती है एक प्योर सब्सटेंस की, जिसको हम फर्दर कोई भी सिमिलर सब्सटेंस में या सिमिलर एलिमेंट में कन्वर्ट नहीं कर सकते, डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। So next we are having something more related to atom. तो इसमें क्या होता है, देखो कि अगर आपने कोई भी एलिमेंट देखना है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एलिमेंट देख रही हूँ नाइट्रोजन, ठीक है। अगर आपने नाइट्रोजन एलिमेंट को देखना है तो आपने एलिमेंट का सिंबल ऐसे सेंटर में डालना है। कोई भी आपने एलिमेंट देखा, उसका आपने सिंबल सेंटर में डाल दिया। अभी आपने यहाँ पे लिखना है कुछ और यहाँ पे लिखना है कुछ। अभी जो भी इस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर होगा वो आपने कहाँ पे लिखना है, वो आपने यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में लिखना है, ठीक है। तो सबस्क्रिप्ट में क्या आ जाएगा, एटॉमिक नंबर आ जाएगा। तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है, सेवन। मैंने आपको पहले बोला कि वन टू ट्वेंटी तो एलिमेंट्स नेम आप प्लीज़ लर्न कर ही लो, उसके एटॉमिक नंबर, एलिमेंट्स नेम, ये सभी तो आपने लर्न करना ही होगा। तो जो भी इसका एटॉमिक नंबर होगा वो आपने सबस्क्रिप्ट में लिखना है, और जो भी नाइट्रोजन का मास नंबर है वो आपने यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट में लिखना है। तो यहाँ पे मास नंबर कितना होता है, इसका मास नंबर होता है फोर्टीन। तो आपने ऐसे एक एलिमेंट को रिप्रेजेंट करना है, सेंटर में उसका आपने रखना है एलिमेंट का नेम, नीचे आपने रखना है उसका एटॉमिक नंबर, ऊपर आपने रखना है उसका मास नंबर। जैसे कोई भी एक्स एलिमेंट है, नीचे आपने उसका एटॉमिक नंबर लिखना है, ऊपर आपने उसका मास नंबर लिखना है। तो ये हमारे पास यहाँ पे एक रिप्रेजेंटेशन हो जाती है कोई भी for the element. Having compound. तो compound का मतलब क्या, ध्यान से देखो, अगर मैंने यहाँ पे टू एलिमेंट्स ले लिए, एक मैंने हाइड्रोजन ले लिया और एक मैंने ऑक्सीजन ले लिया, ठीक है।
अगर मैंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एलिमेंट्स को कंबाइन करवाया, कंबाइन करके एक फिक्स रेशियो में कंबाइन करते हैं, ऐसे नहीं है कि कुछ भी नंबर ऑफ हाइड्रोजन उठाओ, कुछ भी नंबर ऑफ ऑक्सीजन उठाओ, इन दोनों को मिक्स कर दो उठा के, ऐसे नहीं करना। कुछ फिक्स नंबर में आपको हाइड्रोजन उठाना है, कुछ फिक्स नंबर में आपको ऑक्सीजन उठाना है, इन दोनों को कंबाइन करवा के आपने वाटर बनवा दिया, ठीक है। तो ये वाटर जो एक चीज़ बनेगी ना, वाटर को हम बोलेंगे कि उसका compound है, वो एक compound है, क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तो एलिमेंट है। एलिमेंट्स को कंबाइन करने पे जो रिजल्ट मिलता है उसको हम बोलते हैं इन अ फिक्स्ड रेशियो। याद रखना आपने कि अगर आपने एलिमेंट्स को भी कंबाइन करवाना है इन अ फिक्स्ड रेशियो, ठीक है, by their weight. Fixed ratio भी कौन सा, fixed ratio by their weight, इसका फिक्स वेट होना चाहिए, फिक्स्ड रेशियो वेट होना चाहिए, इसका भी फिक्स रेशियो वेट होना चाहिए, ठीक है। इन दोनों को अगर आपने कंबाइन करके एक न्यू सब्सटेंस बनाया तो उसे हम बोलेंगे कि वो उसका compound है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपने फिक्स रेशियो बाय वेट नहीं लिया, मैंने हाइड्रोजन लिया, ऑक्सीजन लिया, मैंने वैसे ही मिक्स करवा दिया, कोई फिक्स रेशियो बाय वेट नहीं देखा, वैसे ही कुछ हाइड्रोजन उठाया, वैसे ही कुछ ऑक्सीजन उठाया और मैंने उठा के बना दिया एच टू ओ टू। कहाँ तो मैंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उठाया था कि मैं वाटर बनाऊंगी और वाटर को मैं यूज़ करूंगी, बट मैंने फिक्स रेशियो वाला वेट तो कंसेप्ट ही क्रॉस कर दिया, मेरे को पता ही नहीं था, तो मैंने वैसे ही हाइड्रोजन उठा के, वैसे ही ऑक्सीजन उठा के मैंने H two O two hydrogen peroxide बना दिया। अभी जो मैंने वाटर बनाना था, वाटर मेरी क्या था, ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए इंपॉर्टेंट था, ठीक है, मैंने ड्रिंक करना था, उसको वाटर को पीना था, बट अभी तो हाइड्रोजन परऑक्साइड बन गया, वो हाइड्रोजन परऑक्साइड है बहुत पॉइजनस होता है, तो ऐसे नहीं आपने करना, कोई भी compound बनाने के वक्त कोई भी ऐसे नहीं करता कि आपने फिक्स रेशियो बाय वेट ही उस एलिमेंट्स को यूज़ करना है। अगर आप fix ratio by weight element को यूज़ करोगे तभी अगर आपको वो डिजायर्ड प्रोडक्ट चाहिए वो बनेगा, ठीक है। So like here we are having the example of water कि अगर आपने वाटर बनाना है तो वाटर बनाने के लिए आपको जो मास है हाइड्रोजन का वो आपने वन यूज़ करना है, मास ऑफ ऑक्सीजन आपने सिक्सटीन यूज़ करना है, ठीक है। अभी इसको मैंने रेशियो फाइंड आउट करनी है, कितनी रेशियो आएगी इसकी, रेशियो बाय वेट कितनी आएगी, जो मैंने वर्ड यूज़ कर रही हूँ रेशियो बाय वेट, ये मैंने फाइंड आउट करना है। तो आपने फर्स्ट थिंग तो one to twenty element name आपने लर्न करनी होगी, उसका एटॉमिक नंबर लर्न करना होगा और उसके मास नंबर भी आपको लर्न करने ही होंगे, ठीक है। तो आप लर्न कर लो इसको। तो अब मैं फाइंड आउट करूँगी रेशियो बाय वेट कितना आएगा हाइड्रोजन का। तो अभी हमने यहाँ पे वाटर का ratio by weight find out करना है कितना होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे पता है कि जो हाइड्रोजन का मास है वन होता है, तो इसका वन लिख दो, क्योंकि हाइड्रोजन के पैर में यहाँ पे टू है तो मल्टीप्लाई टू डाल दो, ठीक है। अभी आपने रेशियो स्टार्ट करनी है क्योंकि हाइड्रोजन की बात खत्म होगी, अभी हमें ratio by weight find out करना ना, तो नेक्स्ट एलिमेंट फाइंड आउट करने के लिए, नेक्स्ट एलिमेंट को यूज़ करने के लिए हमें सेंटर में रेशियो डालनी होगी, ठीक है। ऑक्सीजन का मास कितना होता है, ऑक्सीजन का मास होता है सिक्सटीन, तो इसको सॉल्व कर लो कितना आ जाएगा, टू रेशियो सिक्सटीन। अभी रेशियो में अगर ये कट हो रहे हैं ना, टू के टेबल में कट हो, इसको कट कर दो, टू वन ज़ा टू, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो कितना आ गया वन रेशियो एट। मतलब in order to make water H two O आपको वन रेशियो एट में ही वाटर को बनाना होगा, तभी आपका वाटर बनेगा, अदरवाइज आपने रेशियो थोड़ी भी इधर उधर कर दी तो आपका वो सही compound नहीं बनेगा, ठीक है।
So next topic we are having atomicity. तो Atomicity का मतलब क्या, ध्यान से देखो। Atomicity का मतलब है कि कोई भी Molecule ऑफ एन एलिमेंट, अभी Molecule ऑफ एलिमेंट का मतलब क्या है कि अगर आपने कोई भी एलिमेंट लिखा, जैसे मैंने ऑक्सीजन लिखा, बट उसका मॉलिक्यूलर फॉर्म लिखना है। जैसे मैंने आपको बताया कि आप ऑक्सीजन को अकेला ओ नहीं लिखते, आप ऑक्सीजन को लिखते हो ओ टू, या आप हाइड्रोजन को अकेला एच नहीं लिखते, आप हाइड्रोजन को लिखोगे एच टू। कोई भी अगर एलिमेंट गैशियस फॉर्म में होता ना, तो उसके हम सबस्क्रिप्ट में टू डालते हैं, ठीक है। तो वो होती है उसकी मॉलिक्यूलर फॉर्म। अभी हमें ये चेक करना Atomicity में कि Atomicity में कितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट है कोई भी Molecule ऑफ अ एलिमेंट में। ये Molecule ऑफ अ एलिमेंट में कितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट है उसको हम बोलेंगे कि उसकी Atomicity इतनी है। For example oxygen molecular form में ओ टू होता है, तो इसको देखो इसके टू ऑक्सीजन एटम्स है ना, ओ के पैर में टू है, टू मतलब इसके टू एटम्स प्रेजेंट है ऑक्सीजन के, मतलब ऑक्सीजन की Atomicity कितनी है टू। जैसे फॉर एग्जांपल वाटर है एच टू ओ, तो ये वाटर मॉलिक्यूलर फॉर्म ना वन Molecule ऑफ वाटर है, इसके आगे कुछ नहीं मतलब वन है, तो वन Molecule ऑफ वाटर है। इसके हमें चेक करना है कि कितनी Atomicity है। तो कितनी Atomicity ध्यान से देखो, हाइड्रोजन के पैर में कितनी है, कितने एटम है हाइड्रोजन के टू, और ऑक्सीजन के मतलब यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में कुछ नहीं है, मतलब कितना होगा वन, ठीक है। तो टू प्लस वन कितना आ गया हमारे पास थ्री। तो वाटर की Atomicity कितनी है, वाटर की Atomicity है थ्री। तो हम कोई भी सिंबल को देख के ऐसे पता कर सकते हैं कि उसकी Atomicity कितनी है, उसके पास कितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट है। तो अभी हमें मेरे पास Molecule की डेफिनेशन गिवन है। Molecule का मतलब क्या होता है कि अगर दो या दो से ज़्यादा एटम्स कंबाइन कर जाएं कोई सेम काइंड के, तो उसे हम मॉलिक्यूल्स बोलते हैं। फॉर एग्जांपल आपने हाइड्रोजन और हाइड्रोजन को ऐड किया तो उसने Molecule बना दिया hydrogen, this one hydrogen gas, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या है, एक Molecule है हाइड्रोजन का, और ये सिंपल एक मेरे पास एलिमेंट का नेम है एच, ठीक है। एच प्लस एच इसने जोड़ के बना दिया एच टू, तो ये एच टू को मैं बोलूँगी एक Molecule है, और ये सिंपल एच को मैं बोलूँगी एक एलिमेंट है। और जो भी इसके सबस्क्रिप्ट में होगा वो उसके नंबर ऑफ एटम्स होंगे। तो इसकी Atomicity कितनी है हाइड्रोजन की टू, क्लोरीन की Atomicity कितनी है टू, ब्रोमीन की Atomicity कितनी है टू। तो ऐसे आप मतलब देख सकते हो कि कितने नंबर ऑफ एटम्स है, जितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे उतनी उस एलिमेंट की Atomicity होगी। Next we are having types of molecule. जैसे हमने Molecule डेफिनेशन रीड कर ली कि जब हम टू या टू से ज़्यादा कोई भी एटम्स ऑफ सेम काइंड को कंबाइन करते हैं तो वो Molecule बना लेते हैं, ठीक है। अभी हम पढ़ेंगे Types of molecule. तो first type of molecule we are having monoatomic molecule. तो मोनो का मतलब होता है सिंगल, मोनो मतलब सिंगल, एटॉमिक मतलब एटम, कि जो भी Molecule में सिंगल एटम ही होगा, कोई टू थ्री एटम्स नहीं होंगे, उसे हम बोलेंगे monoatomic molecule. For example we are having helium. तो हीलियम के देखो, हीलियम में के यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में कभी भी टू थ्री फोर ऐसा कुछ नहीं होता। इसका सिंपल मॉलिक्यूलर फार्मूला भी एच ई ही है और इसका एलिमेंट नेम भी, सिंबल भी एच ई ही है, ठीक है। तो अगर तो इसके पैर में कोई भी एलिमेंट की यहाँ पे सबस्क्रिप्ट में कोई भी एटम नहीं लगा हुआ तो उसे हम बोलेंगे monoatomic molecule. Those molecules which contain only one atom like helium, it is called monoatomic molecule.
Next we are having diatomic molecule. तो डाई का मतलब होता है टू, एटॉमिक मतलब एटम। तो जो Molecule में टू एटम्स लगे होंगे उसे हम बोलेंगे diatomic molecule. For example oxygen, for example hydrogen, chlorine. तो ये सभी के पैर में, सभी के सबस्क्रिप्ट में टू है ना, इसका मतलब ऑक्सीजन के टू एटम्स हैं, हाइड्रोजन के टू एटम्स हैं, क्लोरीन के टू एटम्स हैं। तो इन सभी मॉलिक्यूल्स को हम क्या बोलेंगे, ये मॉलिक्यूल्स है diatomic मॉलिक्यूल्स वाले, ठीक है। Next type of molecule we are having triatomic molecule. तो ट्राई का मतलब होता है थ्री, एटॉमिक मतलब एटम्स। कोई भी Molecule में अगर थ्री एटम्स हों तो उसे हम बोलेंगे वो triatomic Molecule है। अगर आपने नेम सुना ओजोन का, ओजोन नेम सुना, जो ओजोन लेयर अर्थ के सराउंडिंग में ऐसी ओजोन लेयर होती है, वो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, सन की अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से हमें प्रोटेक्ट करती है, उसको हम बोलते हैं ओजोन, ठीक है। तो ओजोन के देखो, ओजोन का फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है ओ थ्री। तो इसके पैर में क्या है, इसके सबस्क्रिप्ट में क्या है, थ्री एटम्स है ना ऑक्सीजन के, तो इसका मतलब क्या है कि ऑक्सीजन है वो कितना triatomic Molecule है, ठीक है। Next we are having fourth type of molecule, that is tetraatomic molecule. Tetraatomic molecule का मतलब क्या है, टेट्रा मतलब फोर, एटॉमिक मतलब एटम्स। कोई भी Molecule में अगर फोर एटम्स मतलब कंबाइंड हो तो उसे हम बोलेंगे tetraatomic molecule. For example phosphorus, phosphorus के ऐसे पैर में सबस्क्रिप्ट में हमेशा फोर होता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे फॉस्फोरस के फोर एटम्स हैं, तो which means we can say that phosphorus is a tetraatomic molecule. तो।